Morning to all students. Today I am going to explain class 12th biology chapter 7 evolution. So evolution के अंतर्गत हमने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज देखे, ठीक है, कि अर्थ पर किस प्रकार से आपका लाइफ फॉर्म का ओरिजिन हुआ था, ठीक है। सो बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स का हम लोग ओरिजिन देख लिए, ठीक है। सो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि जो मेन है लाइक ह्यूमंस, जिसके अंतर्गत हम लोग भी आते हैं, ठीक है, उसका ओरिजिन कैसे हुआ और Evolution कैसे हुआ है, ठीक है। Origin and evolution of man, ठीक है, उसमें क्या क्या चेंजेस आए हैं, प्रिमिटिव जो ह्यूमंस थे और अभी जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं उसमें क्या क्या चेंजेस आए हैं और कौन सा, कौन कौन से टाइम पीरियड के दौरान जो है उसमें चेंजेस आए हैं, उस पर हम लोग बेसिक डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट टॉपिक। कंटेंट्स है, इंट्रोडक्शन देखेंगे, classification of man in animal kingdom देखेंगे, origin of man, evolution of man, palaeontological evidence देखेंगे, conclusion and reference, that is a content, ठीक। इस कंटेंट पर हम डिस्कस करेंगे। First of all introduction. Human evolution is process of change by which people originated from ape like ancestors, ठीक है। मतलब ह्यूमन का जो Evolution की जो प्रोसेस है उसमें बेसिकली देखा जाए तो जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एपी, ठीक है, एपिस क्या थे, हमारे एंसेस्टर्स थे, उन्हीं से हो जो है आपका जितने भी हमारे जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं उनका <clears throat> जो है आपका फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। मतलब जो एपिस थे लाइक एंसेस्टर, उनमें क्या हुआ, Evolution होता गया है, ठीक है, Evolution होता गया है और उन्हीं से ओरिजिनेट होकर उनमें बहुत सारे चेंजेस आकर ही जो है आपका हमारा जो मॉडर्न ह्यूमन है, ठीक है, उनका ओरिजिन या फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। यह प्रोसेस क्या कहलाती है, ओरिजिन ऑफ मैन, ठीक, या फिर ओरिजिन या Evolution of man, ठीक है। सो बेसिकली <clears throat> कहाँ से हुए हैं, एपिस, जिस जो हमारे एंसेस्टर्स थे, ठीक है, गोरिल्ला एपिस जो हम सुनते हैं, उन्हीं से जो है आपका, उन्हीं में आपका फॉर, आपका मॉडिफिकेशन होकर, उन्हीं में Evolution होकर, उनके ऑर्गन्स में, उनके हैबिटेट, फूड, मतलब सारे चीज़ में जो है आपका कम्प्लीटली उसमें क्या चेंजेस आते गए, Evolution होता गया, उसके बाद ही हमारा जो मॉडर्न ह्यूमंस है रिसेंट में उनका फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है।
The animal Homo sapiens belong to family Hominidae and sub order Anthropoidea of the order Primates. ठीक है, अगर हम ह्यूमंस की बात करें जो कि किससे बिलोंग करते हैं, होमोसेपियंस। ह्यूमन को क्या बोलते हैं हम लोग, होमोसेपियंस, जो कि कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं, होमिनिडी फैमिली से बिलोंग करते हैं। ठीक है, एनिमल का नाम क्या है, होमोसेपियंस लाइक मैन। इसका सब ऑर्डर है आपका एंथ्रोपॉइडिया, और यह कौन, कौन से ऑर्डर के अंतर्गत आता है, प्राइमेट्स। ठीक, प्राइमेट्स के अंतर्गत आता है हमारा होमोसेपियंस। ठीक है, जो एनिमल होमोसेपियंस है वो किसके अंतर्गत आता है, ऑर्डर प्राइमेट्स के अंतर्गत। उसमें सब ऑर्डर है आपका आर्थ्रोपोइडिया और आपका उसका फैमिली है आपका होमिनिडी। ठीक है, ये इसका हो गया क्लासिफिकेशन। ठीक है, the, the closer relative of man in evolution belong to family Simiidae which including man like arthropods, apes. अगर क्लोजेस्ट रिलेटिव देखें मैन के साथ, ठीक है, closest relative of man evolution में, तो इसके अंतर्गत आपका एक फैमिली है सिमिडी, ठीक है, जिसके अंतर्गत कौन आता है हमारा लाइक मैन, ठीक है, या फिर arthropods apes. A large number of fossil bone and teeth have been found in various place throughout Africa, Europe and Asia. ठीक है, अगर हम फॉसिल रिकॉर्ड की बात करें ह्यूमन की evolution में, तो बहुत सारी संख्या में क्या हमें प्राप्त हुए थे फॉसिल। ठीक है, large number of fossil, fossil के अंतर्गत उसमें बोन्स थे और जो ह्यूमंस के दांत या फिर टीथ थे, ठीक है, इन सभी चीज़ को क्या किया गया, वहाँ खोजा गया, फाउंड इन वेरियस प्लेसेस, अलग अलग प्लेसेस पर, जैसे अफ्रीका हो गए, यूरोप हो गया, एशिया। ठीक है, इन प्लेसेस पर क्या किए गए, जो ह्यूमंस के बहुत सारे जो फॉसिल रिकॉर्ड थे लाइक बोन्स, टीथ, वो क्या किया गया, खोजा गया यहाँ पे। ठीक है, उसके थ्रू ही हमें पता चला कि evolution किस किस कालखंड में, किस किस पीरियड में कौन कौन से उसमें evolution हुआ है, चेंजेस हुआ है। ठीक है, tool of stone, <clears throat> tools of stone, bone and wood as well as fire, hearth, campsites and burials also have been discovered and excavated. ठीक है, उसमें बेसिकली क्या क्या हमें प्राप्त हुए, tools of stone, bones, woods, fire, hearth और क्या कैम्पसाइट्स एंड ब्यूरियल्स। ठीक है, ये सारी चीज़ को क्या किया गया उसमें डिस्कवर किया गया, खोज किया गया। ठीक है, as a result this discoveries a picture of humans evolution during the past 4 to 5 million year has emerge. और इन, इन सभी का जो हमें परिणाम हुआ, जो भी आपका डिस्कवरी हुआ ह्यूमंस के फॉसिल रिकॉर्ड पर, तो उसका रिजल्ट या फिर परिणाम हमें यह प्राप्त हुआ कि जो आपका ह्यूमन का evolution का जो पिक्चर है, उस दौरान जो पुराने आपका चार से पाँच मिलियन ईयर अगो था उसके साथ क्या किया गया आपका इमर्ज किया गया, उसके साथ क्या किया मिलाया गया, ठीक है। <clears throat> सो बेसिकली ये हो गया इंट्रोडक्शन, ठीक है, ये किस किस फैमिली, ऑर्डर, सब ऑर्डर या फिर आपका <clears throat> एनिमल आता है इसमें, और कौन कौन से उसका जो फॉसिल रिकॉर्ड को कौन कौन से आपका प्लेसेस पर हमें प्राप्त हुआ, ठीक है। Scheme of classification of man in the animal kingdom, ठीक है। अगर हम क्लासिफिकेशन देखें मेन का एनिमल किंगडम में तो कौन कौन से स्कीम में होगा उसको यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, ठीक है। सो बेसिकली यहाँ पे देख सकते हैं किंगडम बोले तो animalia, ठीक। हम लोग फाइव किंगडम पढ़े थे, प्लांटी, animalia, animalia, Monera, <clears throat> protista, ठीक। तो यहाँ हम जो ह्यूमन है वह कौन, कौन से किंगडम में आएगा आपका animalia, ठीक है। सब किंगडम क्या है इसका मेटाजोआ, ठीक। इसके अंतर्गत क्या आते हैं मेटाजोआ के अंतर्गत, इंक्लूडिंग ऑल मल्टीसेल्ड एनिमल्स, ठीक है। मतलब जो किंगडम animalia का सब किंगडम है मेटाजोआ, उसके अंतर्गत सभी जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं वह सभी किसके अंतर्गत आते हैं आपका सब किंगडम मेटाजोआ के अंतर्गत, ठीक है। सो इसका फाइलम क्या है आपका कॉर्डेटा। जो ह्यूमन है, जो मेन है, उसका फाइलम क्या होगा आपका कॉर्डेटा, क्योंकि इसमें क्या पाया जाता है आपका नोटोकार्ड जो है प्रेजेंट रहता है, ठीक है। नोटोकार्ड क्या होता है प्रेजेंट होता है, जो कि क्या होता है आपका बायलेटरल सिमेट्रिकल होता है, ठीक है। बात करें सब फाइलम की मेन का, तो इसमें आपका वर्टिब्रेटा बोलते हैं इसको, क्योंकि वर्टिब्रेट्स है, ठीक है। आपका phylum Chordata, sub phylum Vertebrata. इसमें क्या है including all fishes, amphibians, reptiles and birds, ठीक है। जो वर्टिब्रेट है उसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं हमारा, जितने भी आपका फिशेस हैं, ठीक है, एम्फीबियंस हैं लाइक मेढक, ठीक, रेप्टाइल्स हैं लाइक क्रोकोडाइल्स, बर्ड्स हैं, ठीक, स्पैरोज, मतलब जितने भी आपका वर्टिब्रेट्स ऑर्गेनिजम्स हैं सब फाइलम वर्टिब्रेटा के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। बात करें क्लास की, तो इसका क्लास क्या है आपका मैमल्स है, ठीक है। हम लोग मैमल्स है, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं मैमेलिया, ठीक, मैमेलिया बोलते हैं। <clears throat> चूँकि इसके इसमें क्या होता है, इसकी स्किन में क्या होते हैं हेयर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है बेसिक रूप से <clears throat> मेमलिया का अगर बेसिक कैरेक्टर देखें तो बेसिक रूप से उसमें क्या पाया जाता है, हेयर्स पाए जाते हैं, ठीक है, नेल्स पाए जाते हैं, और उसमें क्या होता है आपका मेमोरी ग्लैंड्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये क्या है बेसिक कैरेक्टर्स कैरेक्टर है क्लास मेमेलिया के, ठीक है। उसके आपका हेयर में हेयर स्किन में हेयर पाए जाएँगे, मेमोरी ग्लैंड्स पाए जाए पाए जाएँगे, आपका मिल्क मिल्क आपका सिक्रेशन के लिए क्या पाए जाएँगे उसमें <clears throat> मेमोरी ग्लैंड्स पाए जाएँगे, ठीक है।
सो बेसिक <clears throat> इसके अंतर्गत इसको इंक्लूडिंग है आपका marsupial and egg laying mammals, ठीक है। मतलब जो मार्सुपियल है, लाइक ऑस्ट्रेलियन जो भी आपका मार्सुपियल है और जो एग ले करते हैं वो सारे मैमल्स जो होते हैं आपका मेमेलिया क्लास के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। बात करें इसकी सब क्लास की तो यूथीरिया होता है, Eutheria including rodents and carnivorous, ठीक है। रोडेंट्स के अंतर्गत सारे हमारे जितने भी आपका चूहा हो गया, मतलब जितने कुतरने वाले, ठीक है, मतलब किसी भी चीज़ को कुतर कर खाने वाले जितने भी रहते हैं, लाइक रेट्स हो गया, ठीक, ये सब किस में आ जाएंगे आपका रोडेंट्स के अंतर्गत आएंगे, जिसमें नुकीले दांत पाए जाते हैं, ठीक है, जो किसी भी <clears throat> सबस्टेंस को क्या करता है, कुतरता है, कुतर कुतर कर खाता है, ठीक है, लाइक रेट्स, माउस, ठीक। और क्या है कार्निवोर, कार्निवोर्स मतलब मांसाहारी, ठीक है, जो दूसरे जीवों को मार कर खाता है, दैट इज द कार्निवोर, ठीक है। लाइक <clears throat> क्या शेर हो गया, भालू हो गया, चीता हो गया, ये सब किस में आते हैं आपका, लायन, पैंथर्स, ये सब किस में आते हैं हमारा यूथीरिया सब क्लास के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत रोडेंट्स भी आते हैं, जो भी आपका वो भी आपका क्या है कार्निवार है, ये भी आपका किसी भी ऑर्गेनिजम्स को खा जाते हैं, ठीक है, मारकर। बात करें इसकी ऑर्डर की तो ऑर्डर इसका क्या है, प्राइमेट्स है, ठीक है। ऑर्डर क्या है, प्राइमेट्स है। प्राइमेट्स इसके अंतर्गत कौन कौन से इंक्लूडिंग है आपका, टॉर्सियर्स है, लीमर्स है, ट्री है, प्लेजेंटल मैमल्स है, ये सारे प्राइमेट्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। टार्सियर्स, लीमर्स और क्या है आपका ट्री सीरियस जो पेड़ में चढ़ने वाले होते हैं, प्लेजेंटल मैमल, जिसमें बेसिकली जितने भी मैमल्स हैं जिसमें भी आपका प्लेजेंटा पाया जाएगा, ठीक है, बेबी के एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान प्लेजेंटा जो रहता है एक न्यूट्रिशन सपोर्टर या फिर एक ट्रांसपोर्टर या एक सर्कुलेटर का काम करता है, ठीक है। मतलब उसका बेसिक जो आपका एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट होता है वो प्लेजेंटा के थ्रू ही होता है, उसमें प्लेजेंटल हार्मोन सिक्रीट होते हैं जो कि सारे एक्टिविटीज़ या फंक्शन, केमिकल जो भी फंक्शन होते हैं उसको रेगुलेट करता है। कौन, प्लेजेंटा, ठीक है। लाइक ह्यूमंस, ह्यूमंस में भी फीमेल में क्या पाया जाता है, प्लेजेंटा पाया जाता है, ठीक है, जो कि बेबी के ग्रोथ, बेबी के आपका in the inside the foetus growth के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्लेजेंटल मैमल्स। मतलब जितने भी आपका मैमल्स हैं उसमें प्लेजेंटा में ही आपका, प्लेजेंटा के थ्रू ही आपका बेबी का आपका ग्रोथ होता है, डेवलपमेंट होता है इनसाइड द फीटस। सो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लेजेंटल मैमल्स, ठीक है। इसके अंतर्गत हम देख सकते हैं ऑर्डर क्या प्राइमेट्स है, ठीक। सब ऑर्डर की बात करें तो सब ऑर्डर इसमें आपका आर <clears throat> एंथ्रोपोइडिया, इसके अंतर्गत इंक्लूड क्या है आपका ओल्ड एंड न्यू मंकीज, मतलब जो ओल्ड और न्यू जो जितने भी मंकीज हैं वो किस सब ऑर्डर के अंतर्गत आपका एंथ्रोपोइडिया के अंतर्गत इंक्लूडिंग है, ठीक है। बात करें इंफ्रा ऑर्डर की तो इंफ्रा ऑर्डर है आपका केटा कैटाराइन, ठीक, कैटाराइन। इसका सुपर फैमिली की बात करें तो क्या है आपका? होमी नोइडिया, ठीक है। सुपर ऑर्डर क्या है इसका? होमी नोइडिया, ठीक है, होमी नोइडिया, ठीक है। हम लोग क्या देख लिए इसका सुपर ऑर्डर क्या है आपका? इंफ्रा ऑर्डर में हम केट केटार इन देख लिए, सुपर फैमिली में हम देख लिए आपका होमिनोइडिया, ठीक है, जिसके अंतर्गत क्या है हमारे इंक्लूड है, including the great apes and gibbons, ठीक है, जो हमारे एंसिस्टर्स थे एपिस और गिबन्स, एक इसके अंतर्गत सुपर फैमिली के अंतर्गत होमिनोइडिया के अंतर्गत इंक्लूडिंग है, ठीक है। इसका फैमिली है आपका होमिनिडिया, ठीक, होमिनिडिया के अंतर्गत क्या इंक्लूडिंग है? All tool making forms of fossil and primates. Primates के जितने भी फॉसिल्स थे जो कि टूल के टूल से बने हुए थे, वो सभी क्या है फैमिली होमिनिडिया के अंतर्गत इंक्लूडिंग है। बात करें जीनस के, तो जीनस की बात करें, वंश की बात करें तो इसमें आपका वंश है इसका होमो, ठीक है, इसके अंतर्गत including Java man, Peking man, Neanderthal man, Rhodesian man और सोलो मैन, ये सारे क्या है आपका जीनस के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। जीनस इसका होमो है, उसके अंतर्गत सारे इंक्लूड हैं आपका जावा मैन, पिकिंग मैन, ठीक है, निएंडरथल मैन, होडोसियन मैन और आपका होलो मैन, ठीक है। स्पीसीज की बात करें मैन का, तो क्या इसको क्या बोलते हैं हम लोग? सेपियंस। और जीनस और स्पीसीज को मिला के हम क्या बोलते हैं? होमो सेपियंस, ठीक है। ये हमारा होमो हो गया, हमारा सेपियंस हो गया। जीनस और स्पीसीज को मिलाकर हम क्या बोलते हैं? होमो सेपियंस लाइक मैन, ठीक है, जो कि kingdom animalia, phylum Chordata, sub phylum kingdom animalia, phylum Chordata, sub phylum Vertebrata, class Mammalia, ठीक, आपका सब क्लास हो गया आपका यूथेरिया, ऑर्डर हो गया आपका प्राइमेट्स, ठीक, और इसका क्या फैमिली हो गया आपका होमिनिडिया, और जीनस आपका होमो और स्पीसीज आपका sapiens, that is a homo sapiens like humans, ठीक है। ये हो गया आपका इसका पूरा स्कीमेटिकली क्लासिफिकेशन, एनिमल किंगडम में इसका स्कीमेटिकली क्लासिफिकेशन हो गया मैन का, ठीक है। बात करें ओरिजिन ऑफ मैन की, तो इसका ओरिजिन किस प्रकार से हुआ है देख सकते हैं हम लोग। जितने भी आपका, अगर हम इवोल्यूशन की बात करें तो जितना हम मिलियंस ऑफ ईयर अगो पहले जाएंगे, ठीक, पास्ट में जाएंगे, तो इस प्रकार से जो होता है आपका ऑर्गेनिजम्स का जो है आपका इवोल्यूशन इस प्रकार से हुआ है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार से पहले ऑर्गेनिज्म कैसे थे, उसके बाद किस प्रकार से उसका ग्रोथ होते गया इस प्रकार से, ठीक है। मंकीज लाइक स्ट्रक्चर में आए, इसमें आपका लेग्स, लेग्स और आपका हैंड के थ्रू चलना स्टार्ट किया, ठीक है। उस प्रकार इस प्रकार से खड़े होना सीखा, ठीक है। अब ये फाइनली जो होता है आपका जो ह्यूमंस हैं, जो जो कि आपका लेग के थ्रू चला, ठीक है, और उसका जो <clears throat> हैबिटेट था वो भी क्या हुआ, चेंज हुआ, ठीक है। उसका बॉडी का स्ट्रक्चर जो था, मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर, वह भी क्या हुआ, चेंज हुआ। उसके जो आपका बॉडी में जो हेयर्स थे वो भी क्या हुए, कम होते गए, ठीक है। और एक मॉडर्न ह्यूमंस का फॉर्मेशन हुआ थ्रू the evolution, ठीक है, जो कि इस प्रकार से हम इसका ट्री देख सकते हैं, ठीक है। Evolution का ट्री है आपका ओरिजिन ऑफ मैन का, ठीक है, किस प्रकार से और ऑर्गेनिजम्स का Evolution होते होते इस प्रकार से क्या ह्यूमन बना है, ठीक है, जो कि एक मॉडर्न ह्यूमन के रूप में हम देखते हैं आजकल, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम लोग, होमो सेपियंस, ठीक है। All primates possesses relatively large brain, और जितने भी प्राइमेट्स हैं, प्राइमेट्स के अंतर्गत जितने भी ऑर्गेनिजम्स आते हैं, ठीक है, वो उसका जो ब्रेन होता है वह क्या होता है, बहुत ही बड़ा होता है, ठीक है। उसमें थिंकिंग कैपेसिटी जो होता है अदर ऑर्गेनिजम्स की अपेक्षा बहुत ही ज़्यादा होता है, इसलिए जो उसका ब्रेन का साइज होता है वह बड़ा होता है। और क्रेनियम के बॉक्स, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं आपका स्कल, स्कल बोलते हैं, उसके उसमें क्या होता है आपका क्रेनियम बॉक्स में आपका लोकेटेड रहता है और प्रोटेक्टेड रहता है, ठीक है। फाइव फिंगर्स होते हैं उसमें, लार्ज ब्रेन होता है प्राइमेट्स में, फाइव टॉइस होते हैं उसका, ठीक है। और क्या होता है आपका इक्विपिड विथ नेल्स, उसमें क्या पाए जाएंगे, नेल्स पाए जाते हैं, ठीक। प्रीहेंसाइल उसका हैंड होता है, ठीक, एंड मतलब उसका फीट और हैंड जो होता है वह क्या होता है आपका प्रीहेंसाइल, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा क्या होता है आपका उसमें फ्लेक्सिबल आर्म होते हैं, उसका जो हैंड होता है, आर्म होता है, वो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है। A thumb that can be rotated to oppose the other fingers, और उसका जो थंब है वह क्या करता है, रोटेट कर सकता है अदर दूसरे उंगलियों के, के अपोजिट, ठीक है। And eye socket protected by bone, और जो उसका आँख है या फिर उसका रेटिना वाला रीजन है, ठीक है, रेटिना हो गया, उसका लेंस हो गया, सारा चीज़ जो रहता है एक प्रोटेक्टेड सॉकेट में जो होता है आपका कवर्ड रहता है या फिर प्रोटेक्टेड रहता है, ठीक है। जितने भी आपको प्राइमेट्स है उसका आँख जो रहता है वहाँ, ठीक है, आई आई सॉकेट में क्या रहता है, प्रोटेक्टेड रहता है, ठीक है, बोन्स के थ्रू उसका कवर्ड रहता है। टोटल आप ट्वेंटी, थर्टी टू और थर्टी फोर टीथ, और जो आपका प्राइमेट्स हैं उसमें आपका बत्तीस से चौंतीस जो रहते हैं दांत जो है बेसिकली पाए जाते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये उसका क्या हो गया आपका बेसिक फीचर्स हो गया प्राइमेट्स का, ठीक है। So this, this combination of characteristics is diagnostic that man is one of the primates. There are three great groups of higher primates. अगर कॉम्बिनेशन देखें, ठीक है, प्राइमेट्स का अगर कॉम्बिनेशन इन कैरेक्टर देखें, ठीक है, <clears throat> तो इसमें basically there are three great groups of higher primates, they are new world monkey, ठीक है। हम न्यू वर्ल्ड मंकी की बात करें तो इसमें तीन उसको क्या आपका थ्री ग्रेट ग्रुप्स में आपका हायर जो प्राइमेट्स हैं उनको डिवाइड किया गया है, ठीक है। पहला देखें तो the old world monkeys and the hominoids, ठीक है। क्या है? The old world monkeys and the hominoids. तो इसके अंतर्गत कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स को आपका क्लासीफाई करके ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, इसको हम लोग देखेंगे आगे। By 14 million year ago hominoids were clearly separated from the other apes is in teeth and diet and probably in behaviour. हम 14 मिलियन ईयर अगो पहले की बात करें तो होमिनॉइड्स जो आपका <clears throat> फैमिली है उसमें आपका क्या हुआ था, जो एपिस थे उनसे जो है आपका क्लियरली क्या किया गया, सेपरेटेड किया गया था, ठीक है। उसके टीथ और उसके डाइट, उसके बिहेवियर के बेस पर क्या किया गया था, 14 मिलियन ईयर अगो होमिनॉइड जो थे उनको क्या किया गया था, सेपरेट करके अलग किया गया था, ठीक है, अदर एपिस के थ्रू, ठीक है। उसके डाइट को, उसके दांत को, उसके प्रोबेबली जो भी बिहेवियर था उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। Unfortunately there was tremendous gap in the fossil record of Hominidae after 14 million year ago, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ, जो उसका फॉसिल रिकॉर्ड था, ठीक है, उसमें क्या हुआ, गैप जो था आपका, उसके थ्रू हमें यहाँ पता चला कि it is a not you until 3 million year ago that the good evidence of human evolution appeared, ठीक है। और उसी के थ्रू हमें यह पता चला कि 3 मिलियंस ईयर अगो हमें पता चला कि बहुत अच्छा जो एविडेंस है आपका ह्यूमन evolution का, ठीक है, क्योंकि उसके बिहेवियर, उसके डाइट और उसका जो टीथ का स्ट्रक्चर था, उन सभी चीज़ को सेपरेट करके क्या किया गया, एपिस के से अलग करके उसको अलग से ग्रुप में डिवाइड किया गया है, ठीक है, सेपरेट किया गया फैमिली होमिनॉइड्स को, ठीक है, जिससे हमें क्या हुआ, एक अच्छा एविडेंस मिला, ठीक है, ह्यूमन evolution का। In South Africa fossil have been found at several place from about the same time span, ठीक है। साउथ अफ्रीका में जो फॉसिल था, ठीक है, उनको बहुत सारे प्लेसेस पर क्या किया गया आपका, ढूंढा गया, ठीक है। और जो ऑर्गेनिजम्स थे उनका जो लाइफ स्पेन था आपका क्या था, टाइम स्पेन जो क्या था आपका, सेम था, क्या था, सेम था। जो साउथ अफ्रीका में फॉसिल अगर देखें तो उसमें बहुत सारे प्लेसेस पर जो है आपका <clears throat> सर्चिंग किया गया, खोजा गया, ठीक है, about the same time span, और उसका जो टाइम स्पेन था वो क्या था, सेम था, ठीक है।
Evolution of man देखें तो बेसिकली इसमें क्या है आपका, बहुत सारे इसका टाइम पीरियड है, इसके थ्रू अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में जो है आपका मतलब ऑर्गेनिजम्स में क्या हुआ, बहुत सारे चेंजेस आते गए और इसी के अकॉर्डिंग जो होता है चेंजेस के अकॉर्डिंग ही जो है उसमें मॉडिफिकेशन हुआ, ठीक है। उसके आपका बॉडी स्ट्रक्चर में, उसके बिहेवियर में, उसके हैबिटेट में, सभी चीज़ में क्या होते गया, चेंजेस होते गया, ठीक है। इसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे रामापिथेकस, ऑस्ट्रालोपिथेकस और क्या है हमारा पेथिकेंट्रोपस, सिनेथ्रोपस जिसको हम लोग पिकिंग मैन बोलते हैं, हेडिलबर्ग मैन, निएंडरथल मैन और हमारा क्रो मैग्नोन मैन। ये सारे जो मेंस का इवोल्यूशन हुआ है उनको हम लोग एक एक करके डिटेल से स्टडी करेंगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट, thank you. इसको हम लोग पूरा डिटेल से कल देखेंगे, ठीक है।